Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तो फोर का फर्स्ट पार्ट मैंने यहाँ पर लिख दिया है, तो ध्यान समझिएगा कैसे करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर ले लेंगे टेकिंग। अब यहाँ पर सॉल्व करने का तरीका थोड़ा सा अलग होगा। हम यहाँ पर एलसीएम लेकर के नहीं सॉल्व करेंगे, क्योंकि यदि आप एलसीएम लेंगे इन दोनों का तो बहुत ही कठिन हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, ये वन नहीं आ पा, ला पाएंगे, मतलब बहुत कठिन होगा एक्चुअली सॉल्व करना उस तरीके से। तो यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिक लगाना है आपको, थोड़ा समझना है कि कैसे मतलब जो भी लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स हैं कैसे अप्लाई करेंगे यहाँ पर। तो आपने पढ़ा है कि यदि a to the power m upon a to the power n होता है तो आप क्या कर सकते हैं, इस एन को इस एम में से माइनस करके और केवल ऐसा लिख सकते हैं कि एम माइनस एन लिख सकते हैं, राइट। यदि ऐसा रहेगा तो हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं, है कि नहीं। मतलब ए टू दी पावर यदि एम माइनस एन लिखा हुआ है तो हम इसको लिख सकते हैं a to the power m upon a to the power n, ऐसा भी तो पॉसिबल है। तो यहाँ पर हम वही काम करेंगे, मतलब ये जो टर्म दिया हुआ है x to the power a minus b, उसको हम लिखेंगे इस फॉर्म में। Let us write. तो ये वन अपान वन प्लस यहाँ पर लिख देंगे हम केवल इस, इस तरीके से कि x to the power a upon x to the power b, right. अब करना क्या है, यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे नीचे, मतलब इतना अपान वन कर लेंगे, इतना अपान वन कर लेंगे, और दोनों का वन का और x to the power b का एलसीएम क्या होगा, x to the power b ही होगा। मतलब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन जो आएगा क्या आएगा, one into x to the power b, जो भी आता है वही वन और x, x to the power b का एलसीएम होगा। मतलब कि हम ऐसे लिखेंगे वन अपान, और यहाँ पर ऐसे लाइन खींच दीजिएगा, यहाँ पर x to the power b और वन का जो एलसीएम होगा वो x to the power b ही होगा। फिर वन से डिवाइड करेंगे x to the power b में तो x to the power b ही आएगा, उसे मल्टीप्लाई करेंगे इस वन में तो x to the power b ही आएगा, मतलब x to the power b यहाँ पर लिख सकते हैं। Plus x to the power से डिवाइड करेंगे इसमें तो वन आएगा और वन से मल्टीप्लाई करेंगे x to the power a में तो x to the power a ही a ही रहेगा, ठीक है। ठीक वैसे ही हम यहाँ पर ले लेंगे LCM x to the power a और वन से डिवाइड करेंगे x to the power a में तो यहाँ पे आ जाएगा x to the power a plus यहाँ भी डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, one into x to the power b करेंगे तो x to the power b ही रहेगा। अब ये इतना आ गया। अब यहाँ पर देखिए वन अपान इतना अपान इतना आया है, मतलब कि ये जो वन अपान लिखा हुआ है, ये लिखे हुए हैं आप, इसको आप सोचिएगा कि ये बड़ी सी लकीर है <laughs> और ये भी बड़ा लकीर है, ठीक है। इसके नीचे ये हुआ है और इसके नीचे ये हुआ है और वन जो है अकेले है। इसका मतलब कि हमें करना क्या होगा कि इसको सॉल्व करने के लिए हमें ऐसा लिखना पड़ेगा। ये जो वन लिखे हैं आप, ये जो वन अकेले है, मतलब ये रेशनल फॉर्म में नहीं है, तो इसको आप लिख सकते हैं one upon one whole upon, इसको लिख सकते हैं one upon one whole upon x to the power b plus x to the power a, मतलब ये सबसे बड़ी लकीर है यहाँ बीच में, यही इसको दोनों को डिवाइड कर रही है, होल अपान यहाँ पे हो जाएगा x to the power b, ठीक है, प्लस यहाँ भी आप लिख सकते हैं one upon one whole upon, ये बड़ी लकीर रहेगी, और ये हो जाएगा x to the power a plus x to the power b whole upon x to the power a. अब यहाँ पे सॉल्व करने का तरीका मैंने आपको बताया था एक वीडियो में, लेकिन मैं फिर से बता देता हूँ। एक्स अपान बी प्लस इतना अपान डी, यदि ऐसे रहेगा तो हम डी से ए मल्टीप्लाई करेंगे और बी से सी में मल्टीप्लाई करेंगे और इस तरीके से लिख देंगे ए इंटू डी पहले लिखेंगे, whole upon b into c बाद में लिखेंगे, ऐसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ भी वही करेंगे काम, मतलब कि एक्स इंटू बी से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो कितना आएगा, x to the power b ही आएगा, होल अपान ये नीचे वाले से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही आएगा, तो मिल जाएगा x to the power b plus x to the power a plus यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे x to the power a में वन से तो x to the power a आ जाएगा, होल अपान यहाँ पे हो जाएगा x to the power a plus x to the power b, right. इतना हो गया। अब करना है सिंपली ये कि इन दोनों का एलसीएम ले लेना है। तो इन दोनों का एलसीएम क्या होगा, दोनों तो सेम ही है, x to the power b plus x to the power a है और यहाँ पे x to the power a है और x to the power b है, तो दोनों का एलसीएम क्या होगा, सेम होगा, मतलब कि हम ले सकते हैं x to the power a plus x to the power b, right. और इसे डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और वन आएगा तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो x to the power b ही आएगा, प्लस यहाँ डिवाइड करेंगे तो वन ही आएगा और वन से इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो x to the power a ही आएगा, और ऊपर जो आया है x to the power b plus x to the power a, ये एग्जैक्टली सेम वही है जो नीचे दिया हुआ है, ठीक है। बस दोनों का अरेंजमेंट अलग अलग आया है, उससे कोई मतलब फर्क नहीं पड़ता, मतलब कि आप m plus N करो या फिर n plus m करो, दोनों की वैल्यू सेम है, ठीक है। तो यहाँ भी वही बात है, तो ऊपर और नीचे दोनों सेम आ गया तो कट जाएगा दोनों, और कटने के बाद आ जाएगा वन, और यही वन तो लाना था हमें, equal to R H S, hence आप लिख सकते हैं प्रूव्ड। ओके, तो चलिए सॉल्व करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। ओके, ये आपका है आपका सेकेंड पार्ट फोर्थ का। तो यहाँ पर भी एग्जैक्टली वैसे ही करेंगे जैसे फर्स्ट पार्ट में किए थे। तो कैसे करेंगे, तो थोड़ा इसको हम शॉर्टकट में यूज करते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि मैं कैसे बताया आपको फर्स्ट पार्ट में। तो वैसे ही यहाँ पर देखिए x to the power b minus a है तो लिख देंगे यहाँ पर x to the power b upon x to the power a, और यहाँ पर लिख देंगे x to the power c upon x to the power a, और सिमिलरली सब में लिखेंगे। तो ऐसा लिखने के बाद क्या आएगा, ओके, तो हम ऐसा लिख लेंगे, ठीक है। इसके बाद जो है हमने ऐसा लिख लिया, सबको डिवाइड में कर दिया। उसके बाद करना क्या है, यहाँ पर एलसीएम लेना है आपको, ठीक है। तो एलसीएम जब लेंगे तो x to the power a और x to the power a का एलसीएम जो है x to the power a ही होगा, राइट। तो हम यहाँ पर लिख देंगे इस तरीके से वन अपान और ये बड़ा रहेगा, ओके। इसका जो एलसीएम होगा वो x to the power a होगा, और देखिए यहाँ पे अपान वन लिख देंगे, ठीक है। वन से जब डिवाइड करेंगे x to the power a में तो x to the power a ही आएगा, plus x to the power a से जब डिवाइड करेंगे x to the power a में तो x to the power b ही आएगा, plus x to the power से डिवाइड करेंगे x to the power a में तो वन आएगा और x to the power c से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो मतलब x to the power c ही आ जाएगा, ठीक है। मतलब एलसीएम लेकर के आप जानते हैं सॉल्व कैसे करना है, वैसे सॉल्व कर लीजिए, प्लस यहाँ भी ठीक वही करना है, ठीक है, ऐसा हो गया। अब क्या करना है कि अब यहाँ पर जैसे मैंने किया था उसमें कि वन अपान वन करके, और यहाँ भी वन अपान वन कर सकते हैं, यहाँ भी वन अपान वन कर सकते हैं, और नीचे वाले से ऊपर वाले मल्टीप्लाई करेंगे और बीच वाले दोनों का बीच वाले मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि ये x to the power a से मल्टीप्लाई करेंगे इस वन में और इससे मल्टीप्लाई करेंगे इस वन में, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर भी करेंगे इसमें और इसका करेंगे इसमें, और जैसा मैंने बताया था a by b upon c by d जैसा रहेगा तो उस तरीके से हम यहाँ पर लिख लेंगे, मतलब कि हमें लिखना है इस तरीके से एक्चुअली ये चला जाएगा ऊपर और सिंपली आप लिख लीजिए इस तरीके से x to the power a upon ये नीचे वाला जो बीच वाला टर्म है उसको नीचे लिख लीजिए, तो x to the power a plus x to the power b plus x to the power c, right, plus अब हम लेंगे इन तीनों का एलसीएम। इन तीनों का एलसीएम हुआ क्या बताइए, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्चुअली इन तीनों का, देखिए तीनों जो हैं एक्चुअली सेम है, मतलब ये जो क्वांटिटी है वो एग्जैक्टली इसके बराबर है और ये जो है एग्जैक्टली इसके बराबर है, मतलब x to the power a plus x to the power b plus x to the power c यहाँ भी है और x to the power a plus x to the power b plus x to the power c यहाँ भी है, x to the power a x to the power b x c यहाँ भी है, तो तीनों के तीनों जो है बराबर है। तो हम यहाँ पर एलसीएम ले सकते हैं, सॉरी ऐसे कर लेते हैं, यहाँ एलसीएम ले लेंगे x to the power a और यहाँ से डिवाइड करेंगे इसमें तो हमारा आएगा x to the power a ऊपर वाला, क्योंकि ये डिवाइड करने पे वन आ जाएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे जब x to the power a में तो वही x to the power a ही आएगा, प्लस ये वाला प्लस लगा देंगे, फिर इसे डिवाइड करेंगे तो वन आएगा फिर से और इसमें मल्टीप्लाई होगा तो x to the power b ही आएगा, प्लस इसमें मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स टू सी में तो एक्स टू पावर सी ही आएगा। और अब जान रहे हैं कि ऊपर वाला टर्म जो है वही है जो नीचे वाला टर्म है, क्योंकि x to the power a plus x to the power b plus x to power c ऊपर है और यहाँ भी है x to the power a plus x to the power b plus x to the power c, तो ये दोनों सेम हैं तो कैंसिल आउट हो जाएंगे और it will give you one, और यही तो हमें लाना था आर एच एस, ठीक है। तो thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और यदि कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आप किस पे वीडियो चाहते हैं और या फिर जहाँ भी डाउट हुआ वो बता सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर करूँगा, मेरी पर्सनल गारंटी है। Okay, thank you so much for watching again, bye.